हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रीतम और आपका स्वागत है Preetam's kitchen में। अभी मार्केट में बहुत ही अच्छे और मीठे मीठे अंगूर आ रहे हैं, तो बस इसी अंगूर से आज मैं बहुत ही टेस्टी और सुंदर मिठाई बनाकर तैयार करूंगी, जिसे आप खाने से पहले देखकर ही खुश हो जाएंगे। तो बस कुछ ही सामान से ये टेस्टी मिठाई बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और आप इसे लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये सुंदर और मुंह में घुल जाने वाली बेहद सॉफ्ट मिठाई पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए जल्दी से इस टेस्टी मिठाई को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अंगूर की इस टेस्टी मिठाई को बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे अंगूर। तो यहाँ पर मैंने एक के जी अंगूर लिया है। इसे मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। दोस्तों, इस मिठाई को बनाने के लिए एक बात का ध्यान रखें कि अंगूर जो छोटे और हरे वाले होते हैं उसका इस्तेमाल ना करें, वो खट्टे होते हैं। इस रेसिपी में हमें मीठे वाले अंगूर का ही इस्तेमाल करना है, जिससे कि ये मिठाई और भी ज़्यादा टेस्टी बने। तो अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इन सारे अंगूर को जार में डाल देंगे। वैसे अंगूर में तो अपना ही पानी बहुत होता है, उससे ही ये बहुत अच्छा पिस जाएंगे, लेकिन फिर भी हम इसमें तीन से चार टेबलस्पून पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ मैंने अंगूर को पीस लिया है। तो अब हम क्या करेंगे कि एक बाउल लेंगे और इस पर एक स्ट्रेनर रखेंगे और इस अंगूर के जूस को छान लेंगे। अब इसे स्पैचुला की मदद से इस तरह से घुमाएंगे ताकि जो छोटे बड़े अंगूर के चंक्स या छिलके पीसते समय रह गए हैं वो जूस से सेपरेट हो जाएं। इसे छानने के लिए मोटे छेद वाली स्ट्रेनर का इस्तेमाल करें, जिससे कि ये बहुत ही आसानी से छन जाएंगे। अब ये जो छिलके हैं इन्हें हम डिस्कार्ड कर देंगे और अब ये जो जूस बना है इसे हम ऐसे इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब पहले लेंगे एक दूसरा मिक्सिंग बाउल और उसके बाद इसमें लेंगे ये एक कप कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप इसकी जगह अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी मेज़रमेंट कप से हम माप कर लेंगे तीन कप ये अंगूर के जूस, जिसे हमने छान कर रखा है। वैसे तो अंदाजे से मैंने जितने अंगूर लिए थे उससे जूस की मात्रा और अंगूर की मात्रा बिल्कुल परफेक्ट बैठती है। और अगर आपके पास थोड़ी कम मात्रा है जूस की तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर लें। तो ये देखिए, मैंने तीन कप अंगूर का जूस ले लिया है। दो से तीन टेबलस्पून थोड़ा ज़्यादा था तो कोई बात नहीं, वो हम ऐड कर सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब मैंने यहाँ कॉर्नफ्लावर और जूस को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं इस तरह से एक ग्लास के ट्रे का इस्तेमाल कर रही हूँ जो कि स्क्वायर शेप में है। इसी में हम आज ये मिठाई सेट करेंगे। आप चाहें तो कोई भी ट्रे या स्टील की थाली में सेट कर सकते हैं। तो हम इसे अच्छे से रिफाइंड ऑयल या घी से ग्रीस कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ कुछ बादाम के फ्लेक्स लिए हैं, ये इसमें अच्छे से लगा देंगे। आप इसकी जगह मस्क मेलन सीड्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने बादाम के फ्लेक्स डाल दिए हैं। तो अब हम इसे साइड में रखेंगे। और अब मैंने यहाँ गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाया है। अब इसमें दो कप चीनी डालेंगे।
एक कप हमने कॉर्नफ्लावर लिया था तो दो कप चीनी लेंगे और अब इसमें एक कप पानी डालेंगे। चीनी को मैंने पहले ही इसी कप से मेज़र करके दो कप बाउल में निकाल लिया था। तो अब क्या करेंगे कि चीनी के मेल्ट होने तक हम इसे पका लेंगे। हमें इसे चलाते हुए अच्छे से चीनी को मेल्ट कर लेना है। और अब जब चीनी बढ़िया से घुल जाए, तब हम इसे दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पर और पका लेंगे। और पकते पकते चीनी जो है थोड़ी गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी। तो इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। जैसे ही चीनी को पकते पकते दो से तीन मिनट हो जाए, तब हम इसे चेक कर लेंगे। जब उंगलियों के बीच इस तरह से चेक करेंगे तो एक तार बनने लगेगा। और जब तार बनने लगे तो समझ जाएँ कि हमारी चाशनी बिल्कुल पक चुकी है। अब हम जो अंगूर का जूस और कॉर्नफ्लोर को घोल कर रखे थे, उसे एक बार मिक्स कर लेंगे, क्योंकि कॉर्नफ्लोर जो है वो नीचे बैठ जाता है। अब हम क्या करेंगे कि ये जो मिश्रण है, इसे हम कढ़ाई में डालते जाएँगे और इसे चलाते रहेंगे। तो ध्यान रखना है दोस्तों कि जैसे जैसे इस मिश्रण को डालेंगे, इसे चलाते जाएँगे और इसे मिक्स करते जाएँगे। नहीं तो क्या होगा कि ये एक जगह इकट्ठा होने लगेगा और लम्स पड़ जाएँगे। अब इसे छोड़ना बिल्कुल नहीं है, इसे लगातार चलाते हुए ही पकाना है। तो बस इसे हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट पकाएँगे और जैसे जैसे ये पकेगा, ये अपने आप ही गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा और कॉर्नफ्लोर पकना शुरू हो जाएगा। और आप देख सकते हैं कि दो से तीन मिनट लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पर पकाने से ये बिल्कुल गाढ़ा हो गया है और बिल्कुल शाइनी दिख रहा है। अब वैसे तो इसमें अंगूर का बिल्कुल नेचुरल कलर है, पर हम इसमें और थोड़ा कलर के लिए बस एक पिंच ग्रीन फ़ूड कलर डालेंगे, जिससे ये मिठाई दिखने में और खूबसूरत लगेगी। तो बस अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। और अब इसे पकते हुए लगभग पाँच से सात मिनट हो गए हैं और ये बिल्कुल शाइनी नज़र आ रही है, लेकिन अभी ये कढ़ाई नहीं छोड़ रही है। तो बस इसी स्टेज पर हम इसमें दो टेबलस्पून के करीब घी डालेंगे और फिर से मिक्स करेंगे। और अब हम थोड़ा सा इसे प्लेट में निकाल कर चेक कर लेंगे। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये देखिए हाथों में चिपक नहीं रहा है। तो बस अब इस स्टेज पर हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे तुरंत ही सेट होने के लिए कांच के ट्रे में डाल देंगे और थोड़ा सा स्पैचुला या स्पून से फैला लेंगे। तो ज़्यादा भी ओवर कुक ना करें, वरना क्या होगा कि कढ़ाई में ही सेट होना शुरू हो जाएगा। तो परफेक्ट कंसिस्टेंसी तक इसे पकाएँ और फिर सेट कर लें। इसे सेट होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये बहुत ही जल्दी सेट हो जाता है। बस रूम टेम्परेचर पर आएगा और ये सेट हो जाएगा। तो अब इसे एक घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर आने तक इसी तरह से छोड़ देंगे। और ये देखिए, एक घंटे के बाद ये हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, मतलब कि ये सेट हो गया है। तो अब हम इसे हाथों से इस तरह से किनारे छुड़ा लेंगे ताकि इसमें एयर पास हो और ये आसानी से ट्रे से बाहर निकल जाए। और अब हम इसे प्लेट में इस तरह से पलट लेंगे। और ये देखिए, ये कितनी आसानी से ट्रे से बाहर निकल आया है और हमारी कितनी सुंदर मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो अब हम इसके पीसेस कर लेंगे।
और देखिए ये कितनी आसानी से कट भी हो रहा है। तो यहाँ मैंने इसे बर्फ़ी की शेप में काट लिया है। और देखिए अब मैं आपको इसका टेक्सचर पास से दिखाती हूँ। है ना बिल्कुल ज़बरदस्त, कहीं भी इसमें गुठलियाँ नहीं पड़ी है। बहुत ही अच्छा सेट हो गया है और कितना स्पंजी और सॉफ्ट मिठाई बनकर तैयार हुआ है। और लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारा बहुत ही सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली बहुत ही सुंदर मिठाई। तो अब आप भी इस angoor ki mithai को एक बार ट्राई ज़रूर करें, आपको ये बेहद पसंद आएगी। और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अपने चैनल Preetam's kitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर मैं मिलूँगी अगली वीडियो में ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।